Hello everyone, welcome to learning science. आज हम जो है fresnel biprism के बारे में पढ़ेंगे। आज हम experimental setup और बीटा को कैसे मेजर करते हैं, D और स्मॉल d को कैसे मेजर करते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आता है experimental setup. Experimental setup में जो है एक ऑप्टिकल बेंच होता है। ऑप्टिकल बेंच जो है एक मेटलिक फ्रेमवर्क है जो कि 1.5 मीटर लॉन्ग होगा। बेंच पे स्केल भी प्रेजेंट होगा, मिलीमीटर में उस स्केल का जो मेजरमेंट है वो दिया होगा। सबसे पहले हमें जो है खड़ा करके रखना है स्लिट को, फिर उसके बाद हमें रखना है BIPRISM को, फिर उसके बाद लेंस को, फिर लास्ट पे फोर्थ पे हमें जो है वहाँ पे रखना है एक eyepiece को, जिसके साथ एक micrometer स्केल भी होगा। और ये जो micrometer स्केल है वो मेजरमेंट में हमें काम आता है। और जो स्लिट है उसको हमने monochromatic सोर्स ऑफ लाइट से इल्यूमिनेट किया है और वो monochromatic सोर्स है हमारा sodium vapour lamp. Sodium vapour lamp जो है वो monochromatic लाइट देता है और जो wavelength होगा इस लाइट का उसको हमें निकालना है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम क्या मेजर करेंगे, Fringe width बीटा को मेजर करेंगे। Fringe width बीटा को मेजर करने के लिए हमें क्या करना है, जो eyepiece है उसको अच्छी तरीके से एडजस्ट करना है ताकि हमारा जो अलग-अलग फ्रिंजेस है वो हमें आसानी से नजर आए। जो वर्टिकल क्रॉस वायर है, जो वर्टिकल लाइन है उस eyepiece के अंदर, उसको हमें ब्राइट फ्रिंज पे रखना है। ब्राइट फ्रिंज पे रखने के बाद micrometer स्क्रू के थ्रू हमें उसकी रीडिंग को नोट करना है, जितना उसका वैल्यू है उसको हमें नोट करना है। फिर उसके बाद हमें क्या करना है, फिर उसके बाद हमें क्रॉस वायर को मूव करना है across the interference pattern. Left side हम मूव करेंगे, सपोज करते हैं, ठीक है। तो जब हम लेफ्ट साइड मूव करेंगे तो जो नंबर ऑफ ब्राइट और डार्क फ्रिंजेस है वो फील्ड ऑफ व्यू को क्या करेगा, क्रॉस करेगा। सपोज करते हैं जब हम ऐसे मूव कर रहे थे तो हमें एन फ्रिंजेस नजर आया, एन फ्रिंजेस ने फील्ड ऑफ व्यू को क्रॉस किया। फिर उसके बाद हमने फिर से रीडिंग नोट की। एल क्या है, जो पहला वाला रीडिंग और थोड़ा सा मूव करने के बाद जो हमने रीडिंग नोट किया है उन दोनों का माइनस है, उन दोनों का डिफरेंस है। और बीटा हमारा बराबर आता है एल अपॉन एन के। और कैपिटल D को तो हम इजीली मेजर कर सकते हैं।
ऑप्टिकल बेंच का यूज़ करके। लेकिन जो स्मॉल d है उसके डिस्टेंस को हम मेजर नहीं कर सकते क्योंकि S1 और S2 जो है वो वर्चुअल इमेजेस है। स्मॉल d यानी कि जो डिस्टेंस है कोहेरेंट सोर्सेस S1 और S2 के बीच में, उसको निकालने के लिए हम डिस्प्लेसमेंट मेथड का यूज करेंगे। एक कन्वेक्स लेंस का यूज करेंगे जिसका फोकल लेंथ जो है वो कम होगा और उसको हम क्या करेंगे, जो BIPRISM और eyepiece है उसके बीच में रखेंगे। और जो डिस्टेंस होगा सोर्स और eyepiece के बीच में उसको हम एडजस्ट ऐसे करेंगे कि जो डिस्टेंस कैपिटल D है वो 4F से ज़्यादा होगा, जहाँ पे F जो है वो फोकल लेंथ है लेंस का। जो लेंस है उसको हमें पहले BIPRISM के पास रखना है और उस पोजीशन को हम कंसिडर करेंगे L1। यहाँ पे L1 और L2 जो है वो दो अलग लेंस नहीं है, वही सेम लेंस है अलग पोजीशन पे। पहला है फर्स्ट पोजीशन और दूसरा है सेकंड पोजीशन। जो लेंस है पोजीशन फर्स्ट पे उसको हमें ऐसे एडजस्ट करना है कि जो मैग्नीफाइड इमेज है S1 और S2 का प्रोड्यूस हो, और यहाँ पे जो अरेंजमेंट है वो फिगर में दिखाया है। जो डिस्टेंस होगा इमेजेस S1 और S2 के बीच में हमने मेजर किया और वो डिस्टेंस निकला D1। और उसके बाद हमें क्या करना है, लेंस को मूव करना है eyepiece की तरफ। और जब हम लेंस को eyepiece की तरफ मूव करेंगे, कितना मूव करेंगे, उतना मूव करेंगे कि जो इमेजेस है S1 और S2 का वो हमारे eyepiece पे फिर से नज़र आए, जो डिमिनिश इमेजेस है वो फिर से नज़र आए। और जो डिस्टेंस होगा इमेजेस का उसको हमने फिर से मेजर किया और वो बराबर आता है D2 के। तो जो डिस्टेंस D है, that is the distance between the slit, वो बराबर आता है under root of D one into D two के। तो हम d को मेजर कर सकते हैं which is is equal to under root of D one into D two. अब ये कैसे निकला है उसको ज़रा देखते हैं। सबसे पहले हम फिगर को देखेंगे। फिगर में क्या होगा, जब लेंस जो है पोजीशन L1 पे प्रेजेंट होगा तब जो है जो डिस्टेंस है स्लिट के बीच में वो तो d है, और इमेज कहाँ पे बनेगा, इमेज यहाँ पे दिखाया है, और उन इमेज दोनों के बीच में डिस्टेंस जो है वो D1 है। पहले यहाँ से एक रे आया जो कि कहाँ पे पड़ा, ओ पे पड़ा। ओ पे जब लेंस का रे पड़ता है तो डायरेक्टली जाता है। दूसरा जो रे है वो जो है ओ पे नहीं पड़ता है, तो यहाँ पे ये फोकल लेंथ के थ्रू क्या होगा, ऐसे बेंड होके जाएगा और इमेज हमें मिलेगा यहाँ पे ए वन पे स्लिट एस वन का। और उसी तरीके से स्लिट एस टू का इमेज जो है हमें मिलेगा। ये सोर्स एस वन और एस टू को हम एक ऑब्जेक्ट कंसिडर करेंगे जिसका हाइट है d और जो इमेज है उसका हाइट कितना है डी वन है। वही केस जो है इस दूसरे पोजीशन पे होगा, जब लेंस जो है सेकंड पोजीशन पे प्रेजेंट है तो इमेज का डिस्टेंस हमारा हो जाएगा डी टू। ना हम यहाँ पे क्या देखेंगे कि हमारे पास दो पोजीशंस है एल वन और एल टू लेंस का, और वो जो है कॉन्जुगेट है। जब इमेज का डिस्टेंस पोजीशन के चेंज होने पर ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस बन जाए और ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस इमेज का डिस्टेंस बन जाए, वो जो है कॉन्जुगेट है। जो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला है उसके मुताबिक जो height of image divided by height of object का रेशियो है वो बराबर होता है distance of image divided by distance of object के रेशियो के। लेंस फर्स्ट के लिए जो इमेज डिस्टेंस है वो है हमारा v और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है हमारा u, तो उन दोनों का डिवीजन इज इक्वल टू जो इमेज का हाइट है। लेंस फर्स्ट के केस में इमेज का हाइट डी वन था तो हम लिखेंगे D one divided by object का हाइट जो है वो यहाँ पे दिया है d, हमने स्लिट के डिस्टेंस को ऑब्जेक्ट कंसिडर किया है। और सेकंड पोजीशन के लिए भी यही फॉर्मूला आएगा। सबसे पहले हम लिखेंगे इमेज का डिस्टेंस, यहाँ पे इमेज का डिस्टेंस सेकंड केस के लिए है u और ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस है v, तो u upon v is equal to height of image, height of image यहाँ पर है d2 divided by height of object जो कि है d। इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, इक्वेशन नंबर फर्स्ट और इक्वेशन नंबर सेकंड को मल्टीप्लाई करते हैं। U into v into v into u जो है वो कैंसिल हो जाएगा, बचेगा वन और d1 into d two divided by d square आएगा। तो हमारा d स्क्वायर बराबर आएगा d one into D two के और d बराबर आएगा under root of D one into D two जो कि यहाँ पर लिखा है। हमें पता है relation beta is equal to lambda capital D upon small d, इन्हीं वैल्यूज को पुट करेंगे तो हमें लैम्डा का वैल्यू मिल जाएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, Learning Science को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching.